तोफड्स आज हम बनाएंगे बहंगर सॉस पास्ता चैहीं गidник बनाने के लिए आप मैंने दो कटोरी के लाव पाने में एक कटोरी पास्ता आड़ किए पास्ता को हम वालने वाले हैं लावटे पांच मिनट तक हम पास्तों वालेंगे अ इसको मैं टक के रख दूँगा और अपनी deepen तब तक रेडी कर लेते हैं तो बेज मैं ने बारिय कर लेते हैं तो बेज में पांच काटे लिएंगे, इसको मैं बिलकूर बारी कट करने वाला हूं कि हरा प्याज इसमें हरारा प्याज कर रहा ह letter हम तो हरे प्याज के मैं दोनों पार्ट काटने वाला हूं सबसे पहले हमारे प्याज के पत्ते काट लेंगे तो बिल्कुल बारी काटना है इस तरीके से और नीचे वाला जो पार्ट होता है इसको भी हम बिल्कुल बारी काटेंगे एक सिम्ला मिस्ट चीज़ करूँगा, सिम्ला मिस्ट के जो बीच का पार्ट होता है, इसको हम निकाल के सैड कर देते हैं, और सिम्ला मिस्ट को भी हम थोड़ा सा छोटे-छोटे पीस में काटने वाले हैं, ज्यादा रफ पीस नहीं काटने हैं, हमारी जो गेज है, वो रेडी हो चुकी है, काटके हमने रेडी कर लिए, इसके लाबा आप और कुछ यूज ना करें, और पास्ता भी हमारे बिल्कुल उबल गया है, तो पास्ता को निकाल के हम इसका पान यह लग कर लेंगे, और इसको प्लेट में रखके ठंडा कर लेंगे, एक पैन को गेज पर चड़ा के उसमें लबग एक चमज के लबग ओईल एड करेंगे, ओईल को प्रेंट से हम तेज गरम करेंगे, ओईल हमारा गरम हो गया है, अब इसमें हम अपना लेसन हैड करेंगे, तो लेसन को हम प्राई करने वाले हैं, जब हमारा लेसन फ्राई हो जाएगा, उसके बाद इसमें अपनी सिम्ला मिर्च और प्याज एड करेंगे, सिम्ला मिर्च प्याज को ज्यादा फ्राई नहीं करना होता है, बहुत ही हलका फ्राई करना होता है, क्योंकि वो जब खाएंगे उसको तो वो कच कच करना चाहिए, उससे ही स्वाद आता है, अब चामीन में सिम्ला मिर्च प्याज बगरा यूज करते हैं, तो उसमें हम अलका सा फ्राई करते हैं, ज्यादा फ्राई नहीं करते हैं, और इसके बाद अपना हम पास्ता एड़ करते हैं, और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे, दोने चीज़ों को, बेज और पास्ता को, पास्ता को हम फ्राई करने वाले हैं, मगर उससे पहले इसमें हम थोड़े से मसाले एड़ कर लेते हैं, तो यहाँ पर जो मैं मसाला यूज कर रहा हूं, काली मिर्च पावडर, इसको मैंने काली मिर्च को कूट के ताजा रेड़ी किया है बिल्कुल, और थोड़ा से नमक स करने वाला हूं, और पास्ता को लावबग हम एक मिनट तक लगातार चलाते हुए फ्राई करेंगे, तो उसकी जो मौस्चर है, उसके अंदर का वो मौस्चर हम खत्म करने वाले हैं, प्रेंट समारा जो पास्ता, वो मैंने प्राई कर लिया है, और अब यहाँ पर मैं इसमे एड़ कर रहा हूं, बाइट सॉस, दो चम्मच के लावग, तो यह पास्ता बाइट सॉस है, मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है, बाइट पास्ता ट्रेसिंग करके, बीवा कंपनी का, तो इसको आप बहुत ही आसानी से परचेज कर सकते हैं, घर पर चाहें, घर पास्ता सॉस बनाया जा सकता है, तो उसके लिए मैं एक अलग वीडियो बना दूगा, तो प्रेंट से हमारा जो पास्ता है बल्कुल रेडी हो गया, इसको हम मिक्स करेंगे, और इसको हम सर्फ करेंगे, तो प्रेंट से आपने देखा कि 5-10 मिनिट में, बहुत ही स्वाधि बहुत ही अच्छा पास्ता गरपे रेडी हो जाएगा, तो पास्ता हमारा सर्फ करने के लिए बिलकुल रेडी हो गया है, तो थोड़ा सा हरा प्याज उपर से काट के डाल देंगे, थोड़ा देखने में अच्छा लगता है, बाकि कुछ इतना लॉजिक नहीं है इसका, त टेस्ट करके बताएए कैसा बना हमारा पास्ता, तो प्रेंट्स आसा करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा, प्लीज मेरा वीडियो पसंद आया तो शेर करतेजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लिए वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, और ऐसे ही मेरे व